आज की कहानी का शीर्षक है सबक। नेक राम और उसकी पत्नी रुक्मिणी एक छोटे से गाँव में रहते थे। अपने खेत में अनाज की फ़सल लगाते और जब फ़सल पक जाती तो उसे मंडी में बेचकर अपना पालन पोषण करते थे। फ़सल लगाने से पहले खेत की खुदाई करनी पड़ती थी, जो एक बहुत ही परिश्रम भरा कार्य होता है। बीज लगाना और सींचना या पकी फ़सल को काटना इतना कठिन नहीं होता। इस साल नेकराम ने सोचा कि क्यों ना खेत की खुदाई बिना अपनी मेहनत लगाए की जाए। किसी को खुदाई का काम दिया तो बहुत से पैसे देने पड़ेंगे। वह पैसे भी खर्च नहीं करना चाहता था और यह भी था कि मेहनत भी ना करनी पड़े। काफ़ी सोचने के बाद एक विचार उसके दिमाग में आया। अपनी योजना अनुसार उसने रुक्मिणी को कहा कि मोहल्ले भर में यह खबर फैला दो कि नेकराम के खेत में खूब सारा धन गड़ा है। रुक्मिणी ने अपनी सहेलियों और गाँव की अन्य औरतों में यह बात फैला दी और यही बात औरतों द्वारा पल भर में पुरुषों के कान में भी पड़ गई। उसी रात बहुत से लोग धन मिलने के लालच में नेकराम के खेत पर पहुँचे और पूरा का पूरा खेत खोद डाला। लेकिन गड़ा धन किसी को नहीं मिला। मिलता भी कैसे, क्योंकि ऐसा धन था ही नहीं। सब थक हार कर अपने अपने घर लौट गए। अगली सुबह जब नेकराम उठा और अपने खेत को खुदा हुआ पाया तो उसकी खुशी का ठिकाना न रहा। अपनी चतुर बुद्धि पर उसे गर्व सा होने लगा। उसने तुरंत बीजों की गठरी उठाई और खेत में जा बीज बो दिए। उसको बीज बोता देख सब गाँव वाले अपने को ठगा सा महसूस करने लगे। वह समझ गए कि नेक राम ने धन दबा होने की बात फैला उन्हें मूर्ख बनाया है। पर क्या कर सकते थे? सो वह खामोश ही रहे। कुछ महीनों बाद नेक राम के खेत पकी फ़सल से लहराने लगे। बस उन्हें काटकर मंडी में बेचना ही शेष रह गया था। कल से कटाई शुरू करूँगा, यह सोच नेक राम खाना खाकर सो गया। अगले दिन सुबह उठा और हाथ मुँह धोकर जब वह खेत पहुँचा तो हक्का बक्का रह गया। सारी फ़सल कटी पड़ी थी और इतनी बेरहमी से काटी गई थी कि उस अनाज को कोई भी नहीं खरीदता। उसके महीनों की मेहनत पर एक ही रात में किसी ने पानी फेर दिया था। उसे कुछ समझ नहीं आ रहा था कि किस दुश्मन ने ऐसा किया है। उसने फिर अपनी पत्नी रुक्मिणी से पता लगाने को कहा। रुक्मिणी जब अपनी सहेलियों से मिली तो पता चला कि कल रात किसी ने गाँव में खबर फैला दी थी कि नेक राम ने अपनी फ़सल में बहुत से धन छुपा रखा है। सो छिपे धन को ढूँढने के लिए सब गाँव वालों ने उस फ़सल को तहस नहस कर दिया। उधर नेक राम अपना खेत मुफ़्त में खुदवाने पर पछता रहा था और इधर गाँव वाले उसे सबक सिखाने पर जश्न मना रहे थे। तभी कहते हैं, दूसरों को ठगने की कोशिश करने वाला एक न एक दिन पकड़ा ही जाता है और उसे पछताना पड़ता है।